एक दिन रिंकू अपनी तीन दोस्त रेखा, सुमन और कोयल तीनों को अपने घर पे बुलाती है और तीनों को अपनी एंगेजमेंट रिंग दिखाती है। तीनों को रिंकू की एंगेजमेंट रिंग बहुत पसंद आती है और फिर तभी रिंकू अपनी तीनों दोस्तों के लिए किचन में नाश्ता बनाने के लिए चली जाती है। थोड़ी देर के बाद रिंकू जब वापस आती है तो देखती है कि मेरी एंगेजमेंट रिंग वहां पर नहीं है, किसी ने मेरी एंगेजमेंट रिंग को चुरा लिया है। और फिर रिंकू अपने तीनों दोस्तों से एक एक करके पूछती है कि तुम में से मेरी एंगेजमेंट रिंग को किसने चुराया है। रेखा कहती है कि मेरे घर से मम्मी का फ़ोन आया था तो मैं मम्मी से फ़ोन पे बात कर रही थी, मैंने तुम्हारी रिंग नहीं चुराई है। सुमन कहती है कि मैं नाश्ता कर रही थी, मैंने तुम्हारी रिंग नहीं चुराई है। और कोयल कहती है कि मैं तुम्हारे घर के दूसरे रूम में थी और मैं तुम्हारा घर देख रही थी, मैंने तुम्हारी रिंग नहीं चुराई है। रिंकू अपने तीनों दोस्तों की बात सुनती है और समझ जाती है कि किसने मेरी एंगेजमेंट रिंग को चुराया है। दोस्तों, क्या आप पता कर पाए इनमें से किसने रिंकू की एंगेजमेंट रिंग चुराई है? दोस्तों, आंसर जानने से पहले अपना आंसर हमें कमेंट करके बताइए। इसका आंसर देने के लिए आपको मिलते हैं दस सेकंड। दोस्तों, क्या आप पता कर पाए इन तीनों में से किसने रिंकू की एंगेजमेंट रिंग चुराई है? आइए देखते हैं। तो दोस्तों, इन तीनों में से सुमन ने रिंकू की एंगेजमेंट रिंग को चुराया है, क्योंकि सुमन कहती है कि मैं नाश्ता कर रही थी, जबकि रिंकू तो सबके लिए नाश्ता बनाने के लिए किचन में गई थी, नाश्ता तो अभी तक बना भी नहीं था, तो सुमन नाश्ता कैसे कर रही थी? इसका मतलब है कि सुमन झूठ बोल रही है, सुमन ने ही रिंकू की एंगेजमेंट रिंग चुराई है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हमारी आज की अगली paheli है। दोस्तों, आपके सामने एक सीन है। इस सीन में दो घर मौजूद है और उन दोनों घर के बाहर एक एक लड़की मौजूद है। दोस्तों, क्या आप इस सीन को देखकर बता सकते हैं कि इन दोनों लड़कियों में से कौन अमीर है? दोस्तों, आंसर जानने से पहले अपना आंसर हमें कमेंट करके बताइए। इसका आंसर देने के लिए आपको मिलते हैं दस सेकेंड।
दोस्तों, क्या आप पता लगा पाए कि इन दोनों में से कौन अमीर है? दोस्तों, इन दोनों में से जो पहले नंबर वाली लड़की है वो अमीर है। दोस्तों, आप देखेंगे कि जो पहले नंबर वाली लड़की है और दूसरे नंबर वाली लड़की है, दोनों के ही पास एक एक डॉगी है। लेकिन जो पहले नंबर वाली लड़की के पास डॉगी है उसने गले में बहुत ही महंगी गोल्ड ज्वेलरी पहनी हुई है। इसी से पता चलता है कि ये लड़की बहुत अमीर है, इसीलिए इसके डॉगी ने गोल्ड ज्वेलरी पहनी हुई है। जबकि दूसरे नंबर वाले लड़की के पास जो डॉगी है उसने ऐसा कुछ भी नहीं पहना हुआ है, इसीलिए ये जो पहले नंबर वाली लड़की है वो अमीर है। दोस्तों, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो उससे लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें। Thank you.